पूरो मंत्री गुलाब नभी आजाद के बयान पर सियासत शुरू हो चुकी है बारतिय मुस्लिम पहले हिंदू थे ये कहना आजाद का कश्मीर में 600 साल पहले कोई मुस्लिम नहीं था एक बड़ा बयान यहाँ पर सामने आ रहा है कश्मीर में पहले सारे कश्मीरी पंडित थे इसलाम तो आया ही 1500 साल पहले है बाहर से तो बस 10 से 20 आए होंगे ये बड़ा बयान गुलाब नभी आजाद का या कि सभी मुस्लिम धर परिवर्तन से बने है गुलाब नभी आजाद के बयान पर आब नरोतम मिश्रा ने उनका समर्थन किया है और कहा है कि ये बात वो कॉंग्रिस से दूर होने के बाद ही बोल पाए कॉंग्रिस की तुष्टिकरन की राजमी थी उन्हें बोलने के इजाजत नहीं दे रही थी इसलिए अब उससे अलग होने के बाद ये बात को कह पाए है तो गुलाब नभी आजाद के बयान पर आप सियासत गर्माती जा रही है पूरो मंत्री गुलाब नभी आजाद ने अपने बयान में क्या कुछ कहा है ये आपको सीधे सुदवाते है हमारी हिंदुस्तान में इसलाम सिर्फ वह वैसे पूरा इसलाम तो आया ही है बद्रस हुचान पहले हिंदू धरब बहुत प्राना है तो बाएर से आए होंगे दस्वीस वो जब मुग्रू की वकद में उनकी फौज में पाकिस को सब हिंदू से इतनाट हुए है मुसल्मान इंदुस्तान में और उसकी मिसाल हमारी कश्मीर में कश्मीर प्रों था 600 साथ पहले में सब कश्मीरी पंड़ थे सब वही इसलाम कर लिए बंगे तो मैंने का सब इसकी धरम में पैदा हुआ तो बयान में उनने क्या कुछ का ये भी आजादी का बयान सच में सच के करीब है कश्षप रिष्टी की तपू भूमी है कश्मीर और इसलिए उन्होंने कहा है कि उसके पहले सब हिंदु थे लेकिन ये बात भी वो जब बोल पाए जब वो कांग्रेस से दूर हुए कांग्रेस की तुष्टी करण की राजनीती जो है न जो जूटी राजनीती है न वो इस तरह का बोलने से रोकती है लोगों को ये गुलाम नभी आजाद जी के बाहर आने के बाद बोलने पर लग रहा है तो हमने आपको बयान भी सुनवाया और बयान के बाद क्या प्रतिक्रिया उस पर सामने आई है वो भी हमने आपको बताया पूरो मंत्री गुलाम नभी आजाद के उस बयान पर की कश्मीर में सभी धर्म परिवर्तन कर मुस्लिम बने हैं आए ही 1500 साल पहले हैं मुस्लिम आजाद के बयान का आप नरुतम मिश्णा ने प्रतिक्रिया देते हुए समर्थन एक तरह से किया है लेकिन इसके साथ ही उन्हों ने ये भी कहा कि कॉंग्रेस से अलग होकर ही ये बयान आजाद दे पाए हैं क्योंकि कॉंग्रेस में रहते हु अलग है